Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल JrTutorials में। फ्रेंड्स, आज आपके लिए again one of the most important chapter का one of the most important revision video में लेकर आ चुका हूं, जिसमें हम आज के दिन बात करने वाले हैं हमारे टेंथ स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट का पार्ट वन, ठीक है। और ये चैप्टर का हम पढ़ने वाले हैं One Shot Revision Video. जैसा कि आप जानते हो साइंस का कुछ चैप्टर्स हमारे One Shot Revision के तरीके से हमारे बचे हुए हैं, तो वो जो चैप्टर है ना अभी आपको कंटिन्यूस मिलेंगे, क्योंकि आप जानते हो कि मैथ्स हमारा पूरा कंप्लीट हो गया है। आपके लिए हमने मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन ऑलरेडी हर सब्जेक्ट का दे दिया है, पेपर फॉर्मेट हमने हर सब्जेक्ट का दे दिया है। अब जो बचा कुचा रिवीजन करवाना है ना, जो कि हमारे एंड गेम सीरीज का हिस्सा है, वो आपको मिलने वाला है। कि तो क्या आप लोग इस चीज के लिए तैयार हो? फटाफट से तैयार हो जाना एंड फटाफट से हमारे साथ इस मुहिम में शामिल हो जाना और बहुत अच्छे से पढ़ाई करके बहुत अच्छे से मार्क्स आपके बोर्ड एग्जाम में लेके आना, ठीक है। तो आज हम पढ़ेंगे chapter number five heat. Heat basically क्या होता है, आपने हमारे रेगुलर लेक्चर्स में देखा होगा तो आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आप देखना चाहोगे तो हमारे रेगुलर लेक्चर वीडियो जाके देख सकते हो, फटाफट हो जाएगा। लेकिन इसको और ज्यादा रिवीजन के तौर पर हम कराने वाले, थोड़ा फास्ट जाने वाले, ताकि आपको हर एक चीज रिविजन हो पाए। अब ये जो बेसिक इंट्रोडक्शन heat की अगर मैं बात करूं, heat is nothing but a form of energy. Energy का एक फॉर्म है heat, जैसे गर्माहट जिसको हम लोग बोलते हैं। तो heat जो होता है that is nothing but the change in temperature. When we are increasing the temperature, ठीक है, तो क्या होता है, heat भी बढ़ता है। जैसे कि अगर आप नॉर्मली हमारा जो अभी का जो रूम टेम्परेचर होगा, जो नॉर्मल रूम टेम्परेचर होता है वो 25 डिग्री सेल्सियस होता है, 25 डिग्री सेल्सियस हमारा रूम टेम्परेचर होता है। एंड जैसे ही हमने उसको heat करना स्टार्ट कर दिया, यानी टेम्परेचर को बढ़ाना शुरू कर दिया, तो 25 से क्या हो जाएगा, 26, 27, ऐसे पॉइंट पॉइंट में बढ़ते रहेगा, बढ़ते जाएगा और एक टाइम आएगा कि बहुत ज्यादा गर्मी हो जाएगी। और आप एक चीज तो समझते हो कि हंड्रेड डिग्री में तो पानी भी बॉयल होने लगता है और हम इंसान हंड्रेड डिग्री तक सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, इतना याद रखना। हमें यार चालीस पैंतालीस डिग्री भी अगर गर्मी में heat होने लगती है ना, टेम्परेचर 45 डिग्री तक पहुंच जाता है, तो हमारी हालत छूट जाती है, पसीने पसीने हो जाते हैं, खासकर हम जैसे मुंबई वाले। आप जानते हो ना मुंबई में गर्मी काफी ज्यादा पड़ती है, खासकर दिल्ली में भी काफी ज्यादा गर्मी पड़ती है। तो ये 45 टू 50 डिग्री तक हम लोग सस्टेनेबल है। 60 डिग्री के बाद हमारी हालत खराब हो जाएगी और डेथ भी होना शुरू हो जाती है, तो उतना ज्यादा हमें नहीं जाना है, ठीक है। अब एक बेसिक चीज आप जानते हो, अगर हम एग्जाम्पल ले वाटर का, तो वाटर के केस में आप एक चीज जानते हो, तीन टेम्परेचर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले अगर आप देखोगे, एक होता है जीरो डिग्री सेल्सियस, इसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, फ्रीजिंग पॉइंट। पानी का जो है वो क्या है, फ्रीजिंग पॉइंट है, मानी इस टेम्परेचर पे पानी जो है वो क्या बन जाता है दोस्तों, बर्फ बन जाता है। क्या बन जाता है, बर्फ बन जाता है। ये चीज आप समझ के लेते होंगे, ठीक है। इसके अलावा एक और टेम्परेचर होता है जिसको हम लोग बोलते हैं four degree Celsius. Four degree Celsius तक टेम्परेचर क्या होता है नॉर्मली, यहां पे जो पानी जो है ना जीरो से फोर तक आते आते जो पानी है ना, जो, जो आपका सॉरी जो आपका आइस था ना, जो पहले सॉलिड के फॉर्म में था, वो धीरे धीरे किसमें मेल्ट होने लगता है, वाटर में मेल्ट होने लगता है। यानी कि जीरो डिग्री सेल्सियस जब है या फिर माइनस में है तो आपका जो पानी है वो क्या है, बर्फ है। बर्फ है यानी कि सॉलिड मटेरियल है, एक सॉलिड है, कड़क चीज है। अब जैसे जैसे आप उसको हीट सप्लाई करोगे तो टेम्परेचर जीरो से लेके धीरे धीरे बढ़ेगा, जीरो से पॉइंट फाइव आएगा, वन आएगा, टू आएगा, थ्री आएगा, फोर आएगा। तो जीरो से फोर तक आते आते ये जो बर्फ था, जो आइस था, अब वो क्या होने लगेगा, पिघलने लगेगा, यानी कि मेल्ट होने लगेगा। अब वो मेल्ट होने लगेगा तो क्या हो जाएगा, पानी में वो क्या हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा। तो जीरो से फोर डिग्री तक वो पानी में होना कन्वर्ट हो जाता है पूरे प्रॉपर तरीके से। एंड फोर डिग्री के बाद वो बढ़ते रहता है, बढ़ते रहता है टेम्परेचर। आप हीट सप्लाई करते जाओ, टेम्परेचर बढ़ते जाएगा, बढ़ते जाएगा, और कब तक बढ़ेगा दोस्तों, हंड्रेड डिग्री तक आप बढ़ा सकते हो। और हंड्रेड डिग्री पे जब बढ़ जाता है तो वही पानी क्या हो जाता है, बॉयल हो जाता है। और यहां पे हम लोग क्या बोलते हैं, ये कन्वर्ट हो जाता है किसके अंदर, वेपर में। तो यहां पे सबसे पहले आइस जो था वो क्या था, एक सॉलिड के फॉर्म में था, अब वाटर में हो गया तो ये क्या बन गया, एक लिक्विड के फॉर्म में कन्वर्ट हो गया। और वही जब वेपर में कन्वर्ट हो गया तो ये किसके फॉर्म में हो गया, गैस के फॉर्म में। यानी कि क्या हो रहा है, सॉलिड से लिक्विड, लिक्विड से गैस। कैसे हो रहा है, जीरो से लेके फोर डिग्री, फोर से लेके हंड्रेड डिग्री तक। ये टेम्परेचर और ये फंडामेंटल चीजें पता होनी चाहिए। इसमें से एमसीक्यूज और छोटे छोटे वन सेंटेंस के क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, और ये आपको उम्मीद करता हूं कि बहुत बेहतरीन तरीके से ये चीज समझ में आ गया होगा। अब एक चीज और है, इसको आप बारीकी से समझो थोड़ा सा, ठीक है। यहां पे मैं बता देता हूं, एक सेकंड रुक जाओ, ठीक है। अब यहां पे एक चीज और मैं बता रहा हूं, ये तो आपको समझ में आ गया होगा, और जो भी आपको इंपॉर्टेंट लग रहा है आप लोग इसको स्क्रीनशॉट लेते जाओ, फटाफट से नोटबुक में नोट डाउन करते जाओ, क्योंकि यहां पे मैं फटाफट से मिटा भी दूंगा, क्योंकि आप जानते हो कि हम रिवाइज करवा रहे हैं वन शॉट, तो हम चाहते हैं कि कम से कम समय में आपको फटाफट से ये पूरा का पूरा एंटायर सिलेबस वन शॉट के तौर पर हम लोग क्या करेंगे, इसको आपको सिखा देंगे। अब यहां पे थोड़ा सा ध्यान देना है आपको, एक चीज है, हम जो हीट पढ़ रहे हैं, यहां पे एक छोटा सा ग्राफिकल मेथड से आपको मैं बढ़ाने की कोशिश करता हूं। समझ लो कि यहां पे क्या है, मेरे पास एक ग्राफ है, ठीक है, ध्यान से देखना, समझ लो यहां पे मेरे पास ग्राफ है। अब यहां पे एक पॉइंट है, ये एक पॉइंट है। अब ये एक पॉइंट जो है ना, इसका नाम मैं ए रखता हूं, और ये जो ए पॉइंट है ये क्या है, एक कॉम्बिनेशन है आइस प्लस वाटर, ठीक है। अब ये चीज आपको समझ में आ रहा है। अब क्या हो जाएगा, ए से लेके अब यहां पे टेम्परेचर अगर मैं नीचे लिखूं, ठीक है, यहां पे अगर मैं एक यहां पे चीजें अगर मैं मेंटेन करने की कोशिश करूं तो आपको एक चीज समझ में आएगा कि यहां पे हम डाल रहे हैं टेम्परेचर, ठीक है। तो समझ लो यहां तक आपका फोर डिग्री सेल्सियस था, ये आपका जीरो डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। और समझ लो कहीं पे हम लोग जो है क्या करेंगे, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस डाल देंगे। तो बेसिकली क्या होता है ना कि आपका जो ये पॉइंट होता है, ये जो आपका जीरो डिग्री का पॉइंट है, जैसे मैंने आपको अभी एक्सप्लेन किया, तो जीरो डिग्री पे क्या रहेगा, वो जीरो ही रहेगा, लेकिन जैसे जैसे वो आगे बढ़ेगा टेम्परेचर, अगर यहाँ पे मेंशन करूँ, ये आपका टाइम समझ लो, ये आपका टाइम है, ये आपका यहाँ पे क्या है, टाइम है, ठीक है, यहाँ पे आपका टाइम है, ओके। अब इसके बाद क्या होता है यहाँ पे, तो बेसिकली अगर मैं बात करूं यहाँ पे टेम्परेचर अगर हम लिखेंगे टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी करते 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 समझ लो यहाँ पे हंड्रेड तक लिख दिया हमने, ठीक है। तो क्या हो रहा है कि यहां से लेके यहां तक जो है टेम्परेचर जो है यहां पे जो है वो सेम रहेगा, क्योंकि आप एक चीज जानते हो कि चार डिग्री तक पानी जो होता है वो सेम ही होता है, मतलब आइस जो होता है वो पिघल के पानी ही बनता है, और उसके बाद से उसका सडन राइज इन टेम्परेचर होने लगता है और हंड्रेड डिग्री तक आते आते वो क्या बन जाता है, वेपर में कन्वर्ट हो जाता है। तो बेसिकली हम यहाँ पे क्या बता सकते हैं, यहाँ पे वाटर जो होगा वो लिक्विड फॉर्म में होगा, यहाँ पे यहाँ पे क्या बन जाएगा, वेपर बन जाएगा, और यहां से लेके यहां तक जो पार्ट रहेगा वो क्या रहेगा, आइस का कॉम्बिनेशन वाटर के साथ रहेगा। तो ये चीज आपको समझा होगा, बहुत अच्छी तरीके से मैंने समझाया होगा। अब इसी में एक फंडामेंटल चीज है कि यहां पे कि अगर आप देखोगे कोई भी जो हमारा जो आइस था दोस्तों, ये चीज आप जानते हो कि आइस जो था वो क्या था, एक सॉलिड फॉर्म में था। आइस जो था वो किसके फॉर्म में था, सॉलिड के फॉर्म में था। अब एक चीज आपने देखा कि आइस हमारा जो है किसमें कन्वर्ट हो गया, वाटर में कन्वर्ट हो गया, जो कि क्या है, एक लिक्विड फॉर्म का है, ये भी आपको मैंने बता दिया। अब एक फंडामेंटल ये है कि जब यहां पे वो आइस था, आइस से धीरे धीरे वो कन्वर्ट हो गया वाटर में, तो आइस से वाटर में कन्वर्ट होने के लिए वहां पे कुछ हीट एनर्जी सप्लाई हुई होगी, समझ में आ रहा है, वहां पे कुछ हीट एनर्जी सप्लाई हो रही है, तभी तो वो बर्फ जो सॉलिड फॉर्म में था वो पानी बना है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। तो अगर वो बर्फ पानी बन रहा है, इसका मतलब उसमें हीट एनर्जी सप्लाई हो रही है, तो कितना amount of heat energy supply हो रही है, तो यहां पे हम लोग एक डेफिनेशन क्या बोल सकते हैं कि the heat energy absorbed at the constant temperature, यानी टेम्परेचर जो है वो कांस्टेंट है यहां पे, ठीक है ना, टेम्परेचर जो है वो फ्लक्चुएट नहीं कर रहा, टेम्परेचर कांस्टेंट है, तो उस टेम्परेचर के कांस्टेंट होने के वजह से और उसी दौरान जहां पे जितना amount of heat energy absorb हो रहा है ना, ताकि वो सॉलिड वाला चीज लिक्विड में कन्वर्ट हो सके, उसी चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। एक बहुत ही बेहतरीन टॉपिक है लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन, इसके ऊपर डेफिनेशन बहुत अच्छी तरीके से एग्जाम में पूछता है, define latent heat of fusion, बहुत बढ़िया टॉपिक है, ठीक है, समझ में आया? वापस बताऊं एक बार, देखो क्या हो रहा है, अब डेफिनेशन सुनो क्या बोल रहा है, the amount of heat energy absorbed at constant temperature while converting the solid, यानी आइस कन्वर्ट हो रहा है लिक्विड में, while converting the solid into liquid, that heat supply is known as the latent heat of fusion. समझ में आ गया? बहुत साधारण सा, बहुत ही चीज का अच्छा ये था, डेफिनेशन था, ये एग्जाम में पूछता है। अब यहाँ पे इससे एक चीज पता चला हमें कि यहां से यहां तक जो है आपका टेम्परेचर जो था वो कांस्टेंट था, टेम्परेचर चेंज हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, लेकिन आपका यहां से यहां में क्या हो रहा है कि आपका जो सॉलिड था वो लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा है, एंड वही चीज जो हीट सप्लाई हो रही है उसके अंदर वो रहेगा हमारा लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। अब लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन में एक और चीज आ जाता है एडिशनल, जो कि है दोस्तों यहाँ पे specific latent heat of fusion. अब स्पेसिफिक हीट क्या होगा, ये तो आपका एक डेफिनेशन एग्जाम में पूछेगा, लेकिन कभी-कभी एक और चीज पूछता है इसमें जो कि है specific latent heat of fusion, specific latent heat of fusion. अब इसका मतलब क्या है, ये दोनों में क्या फर्क है? तो यहां पे मैंने डेफिनेशन क्या बोला, the amount of heat energy required to transform the solid into liquid at a constant temperature is known as the latent heat of fusion, ये मैंने बता दिया। अब स्पेसिफिक क्या है, इसके आगे मैंने स्पेसिफिक वर्ड लगा दिया, तो ये क्या है, तो इसकी अगर मैं बात करूं तो जो इसका मतलब ये है कि the amount of heat energy, ठीक है, the amount of heat energy absorb at constant temperature by a unit mass, by a unit mass at a unit volume, याद रखना, ठीक है ना, जो भी यूनिट मास रहेगा ऑफ सॉलिड, ताकि वो कन्वर्ट हो सके लिक्विड में। तो यहां पे ये एक्स्ट्रा वर्ड आने की वजह से by unit mass, the amount of heat energy absorb by a unit mass of solid that is transforming into liquid is known as the specific latent heat of fusion. तो बच्चे कंफ्यूज क्या होते हैं ना, कभी-कभी आपको डेफिनेशन पूछता है लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन का, और आप लोग इसका डेफिनेशन लिख के आ जाते हो, तो दोनों में थोड़ा ही फर्क है, कुछ फर्क नहीं है, ये दोनों ऑलमोस्ट सेम है, लेकिन एक एक्स्ट्रा चीज यहां पे क्या आ गया, बाय यूनिट मास, ये चीज आपको याद रखना है, ठीक है, constant temperature by unit mass of a solid to convert into liquid, ये चीज समझ में आ गया।
समझ में आ गया? अब उसी प्रकार जैसे आपने ये दो चीज पढ़ा, अभी क्या पढ़ा, latent heat of fusion, latent heat of fusion, specific latent heat of fusion, ये दो चीज पढ़ा ना, लेटेंट और स्पेसिफिक हीट, ठीक है। अब इसी में specific latent heat of fusion के अलावा लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन जो पढ़ा है वैसे ही एक होता है दोस्तों लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। क्या होता है? Latent heat of vaporisation. देखो अब इसको ध्यान से देखो, समझ में आ जाएगा बहुत बेहतरीन तरीके से, क्लियर कट समझेगा। एक चीज आपने यहां पे नोटिस किया, क्या नोटिस किया कि यहां से लेके यहां तक क्या हो रहा है, टेम्परेचर कांस्टेंट है, और इसी दौरान आपका जो बर्फ था, सॉलिड जो था, वो लिक्विड में ट्रांसफॉर्म होना यहां से शुरू हो गया। तो यहां पे जो आपका ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है वो क्या हो रहा है, सॉलिड से लिक्विड तक हो गया। लेकिन यहां तक जैसे ही पहुंचा, यानी 100 डिग्री सेल्सियस तक जब यहां पे पहुंचा, तो वहां पे क्या हो रहा है, वहां पे ना आपका जो पानी था, जो आपका पानी था, वाटर जो था, जो कि किसके फॉर्म में था दोस्तों, लिक्विड के फॉर्म में था, पानी जो था लिक्विड के फॉर्म में था। अब वो किसमें कन्वर्ट हो जा रहा है, वेपर में कन्वर्ट हो जा रहा है, जो कि क्या है, गैस का फॉर्म है। यानी कि सबसे पहले लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन जो पढ़ा, याद रखो वर्ड याद रखो, फ्यूजन जो पढ़ा, फ्यूजन में सॉलिड से लिक्विड कन्वर्ट हो रहा है, समझ में आ रहा है। और वेपराइजेशन में क्या हो रहा है, लिक्विड से वेपर बन रहा है, यानी लिक्विड से गैस में कन्वर्ट हो रहा है। और अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन हम सेम चीज बताएंगे जो हमने लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन का डेफिनेशन पढ़ा था कि the amount of heat energy required to convert और to transform the solid into liquid पढ़ा था ना। अब यहां पे चेंज क्या हो जाएगा, अब हो जाएगा वो यहां पे the amount of heat energy required to transform the liquid into vapour. बस इतना ही फर्क है। देखो कितना साधारण सा चीज है और कितना सिंपल चीज है, दोनों को याद रखना, दोनों सिमिलर ही है, लेकिन फर्क क्या हो रहा है, वहां पे सॉलिड से लिक्विड है, यहां पे लिक्विड से गैस है। बस इतना याद रख लोगे दिमाग एकदम चिल हो जाएगा। और ये चारों डेफिनेशन में से अभी तो तीन, तीन ही बताया, चौथा बता रहा हूं, इसमें से आपके डेफिनेशन में से एक डेफिनेशन एक मार्क्स के लिए हंड्रेड परसेंट पूछने के चांस है आपके साइंस वन के पेपर के अंदर, ठीक है, समझ में आ गया। तो क्या लिखोगे, the amount of heat energy required to transform water into vapour और liquid into gas is known as the latent heat of vaporisation. समझ में आ गया, ठीक है। अब एक और चीज यहां पे ध्यान लगा के देखो आप लोग, ठीक है। अब यहां पे जो लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन पड़ा, उसके बाद स्पेसिफिक लेटेंट हीट भी आ गया, वैसे ही यहां पे लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन है ना, तो उसी रिलेटेड आ जाएगा आपका specific latent heat of vaporisation. क्या आ जाएगा, specific latent heat of vaporisation. देखो ध्यान से, कुछ कुछ हार्ड नहीं है, कुछ हार्ड नहीं है। Specific latent heat of vaporisation, इसमें क्या फर्क रहेगा, अगेन क्या हो जाएगा कि यहां पे आपने क्या लिया था, बाय यूनिट मास। कभी सोचा है यूनिट मास क्यों लिया है, क्योंकि यहां पे आपने सॉलिड को लिक्विड से कन्वर्ट किया और सॉलिड का हम लोग क्या लेते हैं दोस्तों, मास लेते हैं। समझ में आ रहा है? तो यहां पे लिक्विड है तो लिक्विड का क्या होता है, मास होता है कि वॉल्यूम होता है? करेक्ट है, वॉल्यूम होता है। आप समझदार हो यार, आपने बहुत अच्छा अच्छा रिस्पॉन्स दिया, thank you so much. तो यहां पे हम लोग क्या बोल सकते हैं कि the amount of heat energy absorb at constant temperature by unit mass of a liquid to convert into gases. लेकिन यहां पे हम लोग क्या बोलेंगे कि कितना बाय यूनिट वॉल्यूम मास, ठीक है, ऑफ दैट पर्टिकुलर लिक्विड, ठीक है ना। मास बोलो, लिक्विड बोलो, लेकिन ज्यादातर वॉल्यूम लिखना तो ज्यादा बेटर हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग इस तरीके से आप लोग को बता सकते हैं। समझ में आ गया दोस्तों, क्लियर है? क्लियर है। तो यही आपका चीजें हैं specific latent heat of vaporisation. तो ये चार डेफिनेशन जो मैंने अभी लिखाया है और ये डायग्राम, ये आप लोग को याद रख लेना है, और कुछ नहीं है, और कुछ है ही नहीं यार ये टॉपिक के अंदर। इसमें से ही आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछेंगे, चाहे वो एमसीक्यूज में से पूछे अलग अलग तरीके से, वन सेंटेंस पूछने के चांसेस ज्यादा है, एक्सप्लेनेशन के लिए कभी कभार पूछता है दो मार्क्स के लिए, शॉर्ट नोट वगैरह तो आप लिख सकते हो। Latent heat of fusion, specific latent heat of fusion, latent heat of vaporisation and specific latent heat of vaporisation, ठीक है, समझ में आ गया। चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ। तो सबसे पहले इसको मैं मिटाऊंगा, रफ करूंगा। चलो आप लोग इसको कॉपी कर सकते हो अगर आपको करना हो तो, फटाफट से आपको मैं एक मिनट का टाइम देता हूं, ठीक है। चलो हो गया, चलो मिटा देता हूं फटाफट से, ठीक है। अभी हम लोग जाएंगे हमारे नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर बहुत बेहतरीन तरीके से, ठीक है। और आपको हर एक चीज मैं बताने वाला हूं दोस्तों। आज आपका जो heat नाम का जो सब्जेक्ट है, जो बच्चे को कुछ नहीं आता होगा ना पहले heat में, जो बच्चा एवरेज होगा, हम उसको भी टॉपर बना देंगे आज। आज अगर वो बच्चा ध्यान से ये heat देख लेता है ना, जिंदगी में कभी आपको भूल भूल नहीं पाओगे आप ये जो heat जो चैप्टर है आपके लिए, ठीक है। चलो देखो अभी ध्यान से, यहां पे हमने पढ़ लिया latent heat of fusion, latent heat of vaporisation. अब इसी के रिलेटेड एक टॉपिक है दोस्तों, आप चीज जानते होंगे कि हमारा जो heat है ना, ये बहुत ही खूबसूरत चीज है, और इसी खूबसूरत चीज में एक मैजिक वाला टॉपिक है हमारा रेगुलेशन, एक मैजिकल टॉपिक है, ये बहुत मैजिक वाला चीज है। इसको आपको ना मैं एक एक्सपेरिमेंट करके तो नहीं बताऊंगा अभी, बिकॉज एक्सपेरिमेंट सीरीज आने में टाइम है, आपके वैकेशंस में आएंगे वो, टेंशन मत लेना। लेकिन रेगुलेशन में अगर मैं आपको एक बात बताऊं ना, ये एक बहुत सुंदर टॉपिक है। बेसिकली समझ लो, आपको पता है, एक बर्फ का टुकड़ा ले लो, ठीक है, एक बर्फ का क्या ले लोगे आप, समझ लो क्या है ये टुकड़ा, ठीक है ना। अब ये बर्फ का टुकड़ा में क्या करना है आपको, यहाँ पे ना एक रस्सी डाल देना है, ठीक है। जैसे एक स्लैब होता है ना बर्फ, जैसे आपने वो गोले वाले के पास देखा होगा जो गोला बर्फ बनाता है, क्या करो एक बर्फ का टुकड़ा ले लेना। अब उसके ऊपर ना एक रस्सी लगा देना इस तरीके से, और दोनों साइड ना क्या करना ना वेट लटका देना, यहाँ पे भी वेट लटका देना, यहाँ पे भी लट, लट, लटका देना। तो समझ लो आप इमेजिनेशन में यहाँ पे आपके पास क्या है, ठीक है, यहाँ पे क्या है, बर्फ है, ठीक है। और इसको अच्छे से डायग्राम अगर मैं बना के दिखाऊं आपको और अच्छे से समझ में आएगा। देखो यहाँ पे, ठीक है, ये आपका बर्फ है। अब यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ ना, एक यहां से मैंने रस्सी लटका दिया है और यहां से एक वेट इधर पे लटका दिया और एक वेट यहाँ पे लटक रहा है। तो इससे क्या हो जाएगा ना, इसके ऊपर एक दबाव आ जाएगा, इसके ऊपर क्या हो जाएगा, एक प्रेशर आ जाएगा, और वो प्रेशर के वजह से वो जो बर्फ है वो धीरे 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 कट जाएगा, क्योंकि मैंने क्या किया, वो बर्फ के ऊपर ही एक रस्सी रख दिया और दोनों साइड से वेट लटका दिया। तो धीरे धीरे वो क्या करेगा, बर्फ को टुकड़ा करके काट देगा, दो टुकड़े में बर्फ हो जाएगा। लेकिन जैसे ही आप वो रस्सी को निकाल दोगे, वो रस्सी जो जिसके वजह से बर्फ जो दो टुकड़े हो गए थे, लेकिन अभी भी वो आपने अलग अलग किया नहीं है, वो बस दो टुकड़ा हुआ है, ठीक है। लेकिन जैसे ही वो रस्सी का जो प्रेशर था वो हट गया या फिर आपने हटा दिया, तो वो बर्फ जो होंगे ना फिर से जुड़ जाएंगे आपस में।
है कि नहीं मैजिक? और यही मैजिक का नाम है रेगुलेशन। तो एक प्रॉपर्टी है बर्फ की, आइस की एक प्रॉपर्टी है, one of the beautiful topic, जो कि है the phenomenon in which the ice converts. एक फिनोमिनॉन है जिसमें आइस जो होता है, बर्फ जो होता है, वो कन्वर्ट होता है लिक्विड के अंदर। किसमें कन्वर्ट होता है? लिक्विड के अंदर कन्वर्ट होता है, क्योंकि आपने इसको क्या किया, प्रेशर लगाया ना, प्रेशर लगाया तो धीरे धीरे वो जब कट रहा है, आइस जब कट रहा है तो आइस मेल्ट हो रहा है। कट रहा मतलब क्या हो रहा है, मेल्ट हो रहा है, और मेल्ट होके वो आधा आधा टुकड़ा हो गया। तो आइस क्या हो रहा है, लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा है, एंड फिर से वो क्या हो जा रहा है, रिकन्वर्ट हो जा रहा है। किसके अंदर? फिर से वो आइस में कन्वर्ट हो जा रहा है by applying some pressure. By applying some pressure. This is the most important term in this definition. Regulation क्या बोलता है? The phenomenon in which the ice converts into liquid and then reconverts into ice again after applying some pressure, and that is why this phenomenon is called as a regulation. समझ में आ गया? बहुत ही खूबसूरत टॉपिक है। प्रेशर जैसे रिमूव हो जाएगा फिर से वो कन्वर्ट हो जाएगा। समझ में आ गया? इतना सिंपल सा ये चीज था। तो आपने क्या किया, यहाँ पे जो रस्सी लगाया था जिसकी वजह से ये क्या हो जाएगा, समझ लो ऐसा टुकड़ा हो गया, दो अलग अलग हो गया, लेकिन आपने जैसे रस्सी निकाल दिया प्रेशर रिमूव हो जाएगा, तो इधर के मॉलिक्यूल और इधर के मॉलिक्यूल आइस में एक दूसरे को वापस से बॉन्ड बना के चिपक जाएंगे, फिर से वो फ्रीज हो जाएगा। और ये एक बहुत ही सुंदर फंडा है आइस का। कभी ना घर पे जोड़ के देखना, आपके घर में फ्रीजर होंगे, आपके घर में रेफ्रिजरेटर तो होगा मेरे हिसाब से, ठीक है। दो बर्फ लेना, दो बर्फ अलग अलग क्यूब्स होते हैं ना, आइस क्यूब्स, निकाल के दो बर्फ को ना आपस में जस्ट एकदम करीब नहीं, चिपका के नहीं, हल्का सा करीब रखना, प्लेट में डाल के हल्का से करीब रखना और उसको फ्रीजर में डाल देना वापस से। तो थोड़े टाइम के बाद आप जब देखोगे ना वो दोनों आपस में चिपके हुए रहेंगे और एकदम बॉन्ड बना लेंगे आपस में। एंड ये प्रॉपर्टी है रेगुलेशन की प्रॉपर्टी, याद रखना, ठीक है। समझ में आ गया? चलो रफ करते हैं ये टॉपिक को, आगे बढ़ते हैं, जो कि एक और सुंदर टॉपिक है, मैजिकल टॉपिक, जिसका नाम है एनामलस बिहेवियर ऑफ वाटर। और ये क्वेश्चन डेफिनेटली आपके एग्जाम में पूछेगा, ठीक है। चलो आ जाते हैं, क्या है topic? Anomalous behaviour of water, anomalous behaviour of water, ठीक है। अब ये जो टॉपिक है एनिमलस बिहेवियर ऑफ वाटर, ये एक ऐसा टॉपिक है जिसमें पानी जो होता है, पानी का एक ऐसा बिहेवियर है जो बहुत अलग है, जो शायद आप नहीं जानते होंगे। अगर आपने हमारे रेगुलर लेक्चर पुराने देखे होंगे तो आपको पता होगा, जब ये चैप्टर हमने कंप्लीट किया था आपको पता चल गया होगा, लेकिन यहाँ पे रिवाइज में करवा रहा हूँ एनिमलस बिहेवियर का। अगर आप देखोगे तो जनरली क्या होता है ना, कोई भी लिक्विड को, जनरली क्या होता है, कोई भी लिक्विड को जब आप हीट करो, कोई भी लिक्विड को जब आप हीट करोगे तो जो लिक्विड होता है वो क्या होता है, एक्सपांड होता है। ये तो हमने पहले ही सीख लिया, पहले टॉपिक में ही सीख लिया, ये तो आपको समझ में आ गया कि whenever we heat any liquid उसके मॉलिक्यूल्स एक्सपांड होंगे तभी तो वो वेपर्स बन रहा है ना।
समझ में आता है? एक्सपांशन और कॉन्ट्रैक्शन तो समझ में आता है ना। पानी का ठंडा होता है, अगर कोई भी लिक्विड को ठंडा करोगे तो सिकुड़ जाता है, बर्फ बन जाता है, समझ में आ रहा है? तो उसको बोलते हैं कॉन्ट्रैक्शन। कोई भी लिक्विड को अगर हीट करते हैं तो फैलने लगता है, एक्सपांशन। समझ में आ रहा है? अब समझ में आया? तो यहाँ पे कहने का मतलब ये था कि अगर लिक्विड को हम हीट कर रहे हैं तो वो क्या हो रहा है, एक्सपांड हो रहा है। लेकिन पानी जो है ना दोस्तों, इसका एक फंडा ऐसा है कि ये बहुत अलग रिस्पॉन्स करता है, उसका एक बिहेवियर जो है ना बहुत अलग है। कैसा बिहेवियर है चलो देखते हैं। तो liquid whenever we heat it get expand and whenever we cool the liquid, whenever we cool the liquid it gets contract. ये अभी आपको मैंने बता दिया, एक्सपांड हो रहा है, कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, हीट करने पे एक्सपांड, कूल होने पे कॉन्ट्रैक्ट। तो बेसिकली क्या होता है, यहां पे अगर आप ध्यान से देखोगे, यहां पे एक अलग बिहेवियर है कि जब भी हम लोग पानी को जीरो डिग्री सेल्सियस पे जब होगा, पानी जीरो पे होगा मतलब बर्फ ही होगा, समझ में आ रहा है? तो जीरो से लेके जब इसको मैं हीट करना स्टार्ट करूं, जीरो से लेके जब मैं हीट करना स्टार्ट करूं, ठीक है, कहां तक, फोर डिग्री सेल्सियस तक। जब जीरो से मैं फोर डिग्री सेल्सियस तक हीट करूंगा तो मुझे एक आंसर आप लोग से चाहिए जो आप लोग मुझे अभी कमेंट करोगे, तुरंत करना लाइव में यहां पे, कि जीरो से लेके फोर तक आप जब हीट करोगे तो पानी का क्या होगा, एक्सपांड होगा कि कॉन्ट्रैक्ट होगा, ये मुझे बताओ। पानी का क्या होगा, एक्सपांड होगा कि कॉन्ट्रैक्ट होगा? तो आप बोलोगे ऑब्वियसली सर कि जब हम हीट करते हैं तो पानी होता है एक्सपांड, ठीक है। तो यहां पे क्या होना चाहिए, एक्सपांड होना चाहिए, लेकिन यहां पे थोड़ा सा अलग हो रहा है, ये हो रहा है कॉन्ट्रैक्ट। देखो यहां पे क्या हो रहा है, कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है। एंड इसके वजह से क्या हो रहा है कि यहां पे चार डिग्री सेल्सियस के वजह से ना, यहां पे चार डिग्री सेल्सियस पे क्या हो रहा है, कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है। लेकिन यहां पे होना क्या चाहिए था, एक्चुअल में क्या होना चाहिए था, वो एक्सपांड होना चाहिए था, लेकिन एक्चुअल में क्या हो रहा है, वो कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है। यही एक अलग बिहेवियर है। और एट द सेम टाइम जो फोर डिग्री सेल्सियस जब पहुंचेगा, जब हीट अपना करते करते टेम्परेचर जब फोर डिग्री सेल्सियस पे पहुंचेगा तो उस टाइम पे जो वॉल्यूम रहेगा वो सबसे अपने मिनिमम पॉइंट पे रहेगा। वो वॉल्यूम क्या रहेगा, सबसे अपने क्या रहेगा, मिनिमम पॉइंट पे रहेगा। एक छोटा सा डायग्राम है, वो भी आपको मैं बताने की कोशिश करता हूं। लेट्स सपोज कि ये मेरे पास एक ग्राफ है, क्या है, ये मेरे पास एक ग्राफ है। अब ये ग्राफ में आप ध्यान से देख लेना, यहां पे मैं लिख रहा हूं उसका वॉल्यूम, स्पेसिफिक वॉल्यूम लिख रहा हूं यहाँ पे, ठीक है ना, स्पेसिफिक वॉल्यूम लिख रहा हूं। और वॉल्यूम यहाँ पे मैं लिख रहा हूं, समझ लो यहाँ पे वन थाउजेंड लिख रहा हूं, ठीक है, यहाँ पे वन थाउजेंड और इसको बढ़ाते चल रहा हूँ, वन थाउजेंड पॉइंट जीरो फाइव, ठीक है, पॉइंट जीरो फाइव, यहाँ पे पॉइंट समझ लो यहाँ पे मैं पॉइंट वन जीरो लिख रहा हूँ, पॉइंट पॉइंट वन फाइव लिख रहा हूँ, पॉइंट टू जीरो लिख रहा हूँ, ठीक है ना। इस प्रकार से मैं बढ़ाते जा रहा हूँ, समझ लो इस प्रकार से मैं क्या कर रहा हूँ, बढ़ाते जा रहा हूँ। अब यहाँ पे एक चीज क्या पता चल रहा है आपको, और यहाँ पे मैं टेम्परेचर रख रहा हूँ, ठीक है ना, टेम्परेचर यहाँ पे मैं उम्मीद कर रहा हूँ आपको नजर आ रहा होगा। तो यहाँ पे मैं टेम्परेचर रख रहा हूँ, समझ लो यहाँ पे जीरो था तो ये वन हो जाएगा, टू हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, फोर फाइव सिक्स सेवन, ऐसा बढ़ाते जा रहा हूँ टेम्परेचर को, ठीक है। अब यहाँ पे एक फंडा क्या बोला मैंने कि जैसे ही वो जो पानी था फोर डिग्री सेल्सियस पे पहुंचा तो वो पहली बात तो क्या हो रहा है, एक्सपांशन के बदले कॉन्ट्रैक्शन में जा रहा है, और दूसरा चीज है कि चार डिग्री सेल्सियस पे आने के बाद उसका वॉल्यूम जो है वो सबसे मिनिमम हो जा रहा है। तो यानी कि समझ लो कि पहले जो पानी का वॉल्यूम था वो जनरली यहां के आसपास था, ठीक है ना, यहाँ पे 1000.010 समझ लो था। अब जैसे जैसे वो टेम्परेचर आगे बढ़ते जा रहा है, यानी पहले जीरो पे था, अब टेम्परेचर धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है, वन पे आया, टू पे आया, थ्री पे आया, लेकिन जैसे ही वो फोर पे पहुंचेगा ना दोस्तों, जैसे ही वो क्या पहुंचेगा, फोर पे पहुंचेगा, तो फोर पे आने के बाद वो सबसे मिनिमम पहुंच जाएगा एंड उसके बाद वो उठना शुरू करेगा एंड फिर वो आगे बढ़ेगा इस प्रकार से। तो ये ग्राफ देख के भी आपको आइडिया लग रहा होगा कि जो मैंने बोला यहाँ पे क्या बोला कि एट फोर डिग्री सेल्सियस, यहाँ पे देखो चार डिग्री सेल्सियस पे आके जो वॉल्यूम था वो सबसे मिनिमम पे चला गया, उसके बाद वापस से उठ जाएगा वो, क्योंकि फिर आप चार डिग्री के आगे भी अगर आप इसको हीट करोगे ना, चार डिग्री के आगे जब आप इसको हीट करोगे तो अब वो जाके किस पे आएगा, पांच डिग्री पे आएगा, छह डिग्री पे आएगा, तो अब जाके उसका क्या हो जाएगा, एक्सपांशन हो जाएगा, अब जाके उसका एक्सपांशन हो जाएगा। तो ये जो उसने वियर्ड बिहेवियर किया, ये जो पानी ने अजीब हरकत की, क्योंकि नॉर्मली तो पानी को पता है मेरा बिहेवियर क्या है कि जब मेरे को हीट मिलेगा तो मैं एक्सपांड करूंगा, लेकिन वो कर क्या रहा है, चार डिग्री तक कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, अपने आप को क्या कर रहा है, कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, और उसका जो वॉल्यूम है वो भी मिनिमम हो जा रहा है चार डिग्री पे आके। लेकिन चार डिग्री से टेम्परेचर जैसे ही आगे बढ़ना शुरू होगा, चार से पांच, पांच से छह, अब वो आ जाएगा अपने ओरिजिनल अवतार में कि नहीं भाई अब कॉन्ट्रैक्ट नहीं, अब अब क्या करना है मेरे को, एक्सपांड करना है। तो चार के बाद पांच छह करते करते जो पानी होगा वो एक्सपांड करने लगेगा, और कब तक एक्सपांड करेगा, हंड्रेड डिग्री तक आते आते एक्सपांड करेगा, ताकि पानी वहां तक आते आते बॉयल हो जाए और वो वेपर में कन्वर्ट हो जाए, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, वेपराइजेशन। समझ में आ रहा है दोस्तों, क्लियर है? तो उम्मीद कर रहा हूं ये चीज समझ में आ गया होगा। और यही जो फंडा है, यही जो बिहेवियर पानी ने ना जीरो डिग्री सेल्सियस से लेके फोर डिग्री सेल्सियस तक ये जो बिहेवियर पानी ने किया है, इसी बिहेवियर को हम लोग क्या बोलते हैं, एनामिलस बिहेवियर। क्या बोलते हैं दोस्तों, एनामिलस बिहेवियर। ये चीज ध्यान में रखना, क्या बोलते हैं, एनामिलस बिहेवियर बोलते हैं, ठीक है। इसको एक बार देख लो अच्छी तरीके से। अब मैं इसको मिटाऊंगा। ये हो गया हमारा टॉपिक जो कि one of the most important था। इसका एक्सप्लेनेशन जो है आपके बुक में अच्छे से लर्न कर लेना, जो भी आप फॉलो करते हो। कंसेप्ट मैंने पढ़ा दिया है बहुत अच्छी तरीके से, बस आपको अभी याद करना है इसको। जो फंडामेंटल जो टेम्परेचर मैंने बताए हैं वो आप याद रख लोगे तो बहुत सुंदर हो जाएगा ये टॉपिक, ठीक है। समझ में आ गया? चलो अभी इसको रफ करूंगा दोस्तों, क्योंकि अब हम जा रहे हैं हमारे अगले टॉपिक के ऊपर। और इसको मैं हमेशा से मैं बोल रहा हूं आपको कि ये मेरी नजर में वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मतलब इसमें से आपके एग्जाम्स में क्वेश्चंस आएंगे ही आएंगे, चाहे दो मार्क्स के लिए शॉर्ट नोट आ जाए, एक्सप्लेनेशन आ जाए, या फिर एकदम ब्रीफ में आ जाए, लेकिन ये आएंगे। इसको अच्छे से पढ़ लेना। और इसके बाद एक होप्स अपैरेटस है, वो भी पढ़ लेना, लेकिन उसको मैं रिवाइज नहीं करवाऊंगा क्योंकि वो एक्सपेरिमेंट है, तो आप लोग को रेगुलर लेक्चर्स में मैंने कराया हुआ है, तो वहां से आप एक बार चेकआउट कर सकते हो जाके अगर आपको देखना है तो, लेकिन वो चांसेस कम है आने के, ठीक है। एनामलस बिहेवियर ज्यादा पूछने के चांसेस है, ठीक है। हो गया, चलो अब मैं इसको मिटा रहा हूं। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं क्या है। तो हमने ये पढ़ लिया, हमारा एनामलस बिहेवियर पढ़ लिया। अब एक टॉपिक ऐसा है जो कि heat में डेफिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू भी थोड़ा ज्यादा पूछने के चांसेस है, जो कि है दोस्तों ड्यू पॉइंट एंड ह्यूमिडिटी। तो ये एग्जैक्टली क्या होता है, इसके ना डेफिनेशंस वगैरह काफी ज्यादा पूछते हैं। ड्यू पॉइंट क्या होता है और ह्यूमिडिटी क्या होता है, तो हम लोग इसको बारीकी से समझेंगे, आप लोग ध्यान लगा के देखना, ठीक है। चलो, तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं ह्यूमिडिटी की, तो ह्यूमिडिटी का मतलब क्या होता है दोस्तों, यहां पे एक चीज है कि आप समझते होंगे कि जो हमारा एटमॉस्फेयर होता है ना, हवा, जो वातावरण होता है ना, उसमें कहीं ना कहीं क्या होता है, वाटर वेपर्स प्रेजेंट होते हैं। वीपी यानी वाटर वेपर्स। वाटर वेपर्स क्या होता है, ठीक है, वाटर वेपर को अगर मैं सिंपली बोलूं तो देखो पा-, पानी जो होता है बेसिकली नदी में, समुंदर में, ये गर्मी के कारण, heat के कारण क्या होता है ना, वेपर में कन्वर्ट हो जाता है। इसी से बारिश आती है ना, इसी से बारिश आती है, ये आप जानते होंगे। तो वाटर वेपर जो होते हैं ना, वाटर वेपर, तो ये क्या करते हैं पता है, ये एटमॉस्फेयर में ना घूम फिर के रह जाते हैं, ठीक है। तो यहां पे हम लोग एक ह्यूमिडिटी का अगर मैं डेफिनेशन के हिसाब से अगर मैं बात करूं, what do you mean by humidity, इसको मैं अगर मैं आपको प्रॉपर तरीके से समझाने की कोशिश करूं कि humidity is defined as the amount of water vapour present in the atmosphere, यानी कि कितना amount of water vapour present है, the amount of water vapour, water vapour क्या है, प्रेजेंट इन एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर में कितना प्रेजेंट है वो हमें बताता है कि उस चीज का क्या रहेगा, ह्यूमिडिटी कितना रहेगा। यानी कि in short the moisture in the atmosphere, हम लोग क्या बोल सकते हैं इन शॉर्ट, जितना मॉइस्चर है, क्योंकि अमाउंट ऑफ वाटर वेपर का मतलब क्या हो गया, कितना मॉइस्चर है, हवा में नमी कितना है। हम लोग बोलते हैं ना आज हवा में काफी ज्यादा नमी है, नमी मतलब क्या होता है, ठीक है ना। तो वाटर वेपर्स का अमाउंट कितना प्रेजेंट है उस हिसाब से मॉइस्चर डिसाइड होता है। तो the amount of moisture present is nothing but the humidity, ठीक है। क्या बोल सकते हैं हम ह्यूमिडिटी का definition, that is the moisture in the atmosphere is called as humidity. याद रहेगा ह्यूमिडिटी का मतलब। अब इसी रिलेटेड, ह्यूमिडिटी के रिलेटेड ही नॉर्मली कुछ फंडामेंटल टॉपिक्स है जो कि हम लोग डिस्कस करेंगे कि क्या होता है कभी-कभी जब हवा जो होता है उसके अंदर अगर, अ, जो आपके, अ, एयर जो होते हैं ना, एयर उसके अंदर अगर यहाँ पे ना मैक्सिमम वाटर वेपर अगर आ जाता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सैचुरेटेड, ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सैचुरेटेड वाटर वेपर, ठीक है। यहां पे हम लोग क्या बोल सकते हैं, सैचुरेटेड बोल सकते हैं, यानी कि हवा जो है मेरा वो क्या है, सैचुरेटेड है। क्यों सैचुरेटेड है हवा? जब हवा के अंदर क्या हो जाता है, मैक्सिमम पॉसिबल वाटर वेपर आ जाता है। तो एक चीज आपको समझना है यहां पे, एक चीज आपको क्या समझना है कि सबसे पहले तो ह्यूमिडिटी का डेफिनेशन क्या था कि हमें, हमारे हवा में, हमारे हवा में कितना वाटर वेपर प्रेजेंट है, ये आपका ह्यूमिडिटी का डेफिनेशन बता रहा है। यानी in short the moisture in the atmosphere is known as humidity. लेकिन ह्यूमिडिटी में भी अगर आप एयर को पकड़ोगे, जो हवा है, हवा में भी दो टाइप होता है, एक होता है सैचुरेटेड एयर, दूसरा होता है अनसैचुरेटेड एयर।
एयर में भी दो प्रकार हो गए, अनसैचुरेटेड और सैचुरेटेड एयर। अब सैचुरेटेड का मतलब क्या होता है कि अगर जो मेरा मॉइस्चर है या फिर जो मेरा वाटर वेपर है, वाटर वेपर जो है दोस्तों, वाटर वेपर को इस प्रकार लिखता हूं मैं वीपी, ठीक है, वीपी लिखता हूं मैं वाटर वेपर को। तो मेरा वाटर वेपर जो है ना, अगर मैक्सिमम लेवल पे खुद है, अगर वो वाटर वेपर जो है वो खुद अगर मैक्सिमम लेवल पे है तो मैं क्या बोलूंगा, वो मेरा हवा क्या है, सैचुरेटेड एयर है। मैं क्या बोलूंगा, सैचुरेटेड एयर। लेकिन अगर मेरा वही हवा के अंदर जो मेरा मॉइस्चर है या फिर जो मेरा वाटर वेपर है वो लेस है, कम है, तो उसको मैं क्या बोलूंगा, वो एयर क्या कहलाएगा, अनसैचुरेटेड एयर कहलाएगा। क्या कहलाएगा दोस्तों, अनसैचुरेटेड एयर। मतलब एयर के अंदर वाटर वेपर कम है, that is why it is called as the unsaturated air. Clear है, समझ में आ गया? मैक्सिमम लिमिट से कम रहेगा तो उसको हम लोग अनसैचुरेटेड एयर बोलेंगे। अब इसी के अंदर क्या होता है ना कि एक और बेहतरीन टॉपिक है जिसका हम लोग बोलते हैं ड्यू पॉइंट। तो यहाँ पे एक ड्यू पॉइंट टेम्परेचर करके एक टॉपिक है, उसको भी हम लोग बता देते हैं क्योंकि यहाँ पे मैंने हेडिंग भी डाला हुआ है। तो ड्यू पॉइंट की अगर मैं बात करूं, एक साधारण सा डेफिनेशन क्या बोलता है हमारा ड्यू पॉइंट का, कि समझ लो कि जो मेरा अनसैचुरेटेड एयर है उसके गिवन टेम्परेचर पे अगर हम बात करें, यहाँ पे उसका जो टेम्परेचर है उसका डिक्रीज हो रहा है, ठीक है ना, टेम्परेचर डिक्रीज हो रहा है और इतना डिक्रीज करना है कि जो सैचुरेटेड एयर जो होगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा, यहाँ पे अनसैचुरेटेड जो होगा वो वेपर्स के सैचुरेशन में आ जाएगा। तो उस हिसाब से हम लोग क्या बोलेंगे कि ये जो है ड्यू पॉइंट है, ठीक है ना, वो जो टेम्परेचर होगा, ठीक है ना, ठीक है, जो टेम्परेचर होगा जिसमें आपका जो हवा होगा, जो एयर होगा, वो क्या बन जाएगा, सैचुरेटेड बन जाएगा। तो उस टेम्परेचर पे हम लोग क्या बोलेंगे, it is called as the dew point temperature. क्या बोलेंगे, dew point temperature. In short वापस से बोलूं तो temperature at which the air become saturated, ठीक है, the temperature at which the air become saturated, that temperature is nothing but the dew point temperature, ठीक है। अब इसी में एक और टॉपिक आ जाता है जो कि है आपका, अगर मैं बात करूं और एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी, जिसमें अगर मैं बोलूं जो वेपर कंटेंट एयर के अंदर जो प्रेजेंट होता है ना, उसको एक फिजिकल क्वांटिटी से मेजर करते हैं, उसी को एब्सोल्यूट बोला जाता है। तो ऐसे कई सारे डेफिनेशंस आपको मिल जाएंगे। टेक्स्ट बुक रीड करने की हैबिट आप डालो, आप लोग टेक्स्ट बुक रीड कर लो या फिर जो भी आप फॉलो करते हो उसको रीड करो, तो उतना हैबिट अगर आप डाल लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि किस प्रकार से चीजें हो रही है उसके अंदर, ठीक है। अब इसी रिलेटेड एक रिलेटिव ह्यूमिडिटी था, तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी ऑलरेडी मैंने न्यूमेरिकल्स जब मैं आपको पढ़ा रहा था उसमें मैंने फॉर्मूला में मैंने एक्सप्लेन किया था। तो हमारा साइंस वन का जो न्यूमेरिकल्स का वीडियो मैंने अपलोड किया है, अगर आप देखोगे जाके तो आपको समझ में आ जाएगा, याद भी आ जाएगा। तो एक रिलेटिव ह्यूमिडिटी का टॉपिक था, वो अभी मैं नहीं ले रहा हूं क्योंकि it is important I know, लेकिन उसको ऑलरेडी मैंने न्यूमेरिकल्स में कवर किया हुआ है। तो न्यूमेरिकल्स में जाना, और न्यूमेरिकल्स तो आपको देखना जरूरी है, सिर्फ आठ या नौ न्यूमेरिकल्स मैंने कराया है, डेफिनेटली एक या दो उसमें से एग्जाम में आएगा, सिर्फ उतना जाके देख लेना हमारे न्यूमेरिकल वाले वीडियो के अंदर, समझ में आ जाएगा, ठीक है। और उसके अंदर रिलेटिव ह्यूमिडिटी का आपको फॉर्मुलाज फॉर्मुलाज भी जो कराए हैं वो फॉर्मुलाज भी आप देख लेना, ठीक है। ये हो गया, चलते हैं हमारे अगले टॉपिक की तरफ, ध्यान लगा के देखते रहो आप लोग, ठीक है। चलो लास्ट इसको रफ करेंगे हम लोग।
ठीक है, तो फटाफट से जाते हैं हम लोग हमारे अगले टॉपिक की तरफ, जो कि one of the best topic है, जिसका नाम है दोस्तों यूनिट ऑफ heat. और ये जो heat चैप्टर है इसमें ना इसका यूनिट आपको पता होना चाहिए, क्योंकि इसके ऊपर एमसीक्यू, शॉर्ट रिलेशंस क्वेश्चन या फिर कोरिलेशन जिसको हम लोग बोलते हैं, वैसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो यूनिट क्या होता है heat का, तो सबसे पहले आप एक चीज समझ लो कि heat जो होता है उसका एक बेसिक यूनिट होता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, जूल, और इसको लिखा जाता है कैपिटल लेटर जे से, जे फॉर जूल। ठीक है, जूल से इसको किया जाता है। और वही अगर मैं बात करूं, ये जूल पहली बात तो क्या है, ये इसका एक एसआई यूनिट है। ये जूल क्या है, उसका एसआई यूनिट। और इसको आपको पता होना चाहिए कि अलग-अलग यूनिट में भी क्या बोलते हैं। तो सीजीएस में भी अगर मैं बात करूं तो सीजीएस में इसको कैलोरी जो है ना, इसके यूनिट से मेजर किया जाता है, कैलोरी, जिसको हम लोग शॉर्टकट में सी ए एल कैल बोलते हैं, कैलोरी। ये क्या है आपका सीजीएस यूनिट है। तो एग्जाम में ना फिल इन द ब्लैंक्स में पूछता है कभी-कभी, एमसीक्यूज में पूछा जाएगा dash is the SI unit of heat, तो आप क्या बोलोगे, जूल। लेकिन अगर आपको पूछ लिया dash is the CGS unit of heat, तो आप क्या बोलोगे, इट इज कैलोरी. ये चीज आपको ध्यान में रखना है। समझ में आ गया, क्लियर है? और ये चीज आपको ध्यान रखना है। और वन कैलोरी heat भी होती है, यानी कि जो अमाउंट ऑफ heat नेसेसरी होता है, एक ग्राम ऑफ पानी को एक डिग्री टेम्परेचर अगर आपको बढ़ाना है, ठीक है ना, एक डिग्री टेम्परेचर से बढ़ाना है, तो उसको हम लोग वन कैलोरी ऑफ heat बोलते हैं। तो ये आप एक चीज ध्यान में रख लेते हैं। और एक और चीज ध्यान में रख लेना कि वन किलो कैलोरी जो होता है वो वन थाउजेंड कैलोरी होता है। ये तो बेसिक चीज है, ये इतना भी बेसिक एग्जाम में नहीं पूछेगा, लेकिन मैंने फिर भी आपको बता दिया ताकि आपको याद, याद रह जाए, ये सब चीजें आपको पता रहेगी तो आपके लिए बेटर है। ठीक है, ये हो गया, समझ में आ गया। ओके, अब आ जाते हैं एक और खूबसूरत और एक और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक की तरफ, जिसका नाम है दोस्तों स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। ठीक है, ये हो गया, स्क्रीनशॉट ले लेना। चलो क्या बोलेंगे मैं इसको, मैं बोलूंगा specific heat capacity, specific heat capacity. Okay, अब देखो यहां पे ध्यान से समझने की कोशिश करो। ये जो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी है ये, ये आपको क्या बताता है? सबसे पहली बात देखो, बहुत सारे अदर अदर एलिमेंट्स होते हैं, ये आप समझते होंगे, बहुत सारे अलग-अलग टाइप के एलिमेंट्स होते हैं। अगर उन एलिमेंट्स को मैंने सेम टेम्परेचर पे क्या किया, हीट किया, तो हर एक जो एलिमेंट्स होता है ना वो अपने अपने तरीके से heat को एब्जॉर्ब करता है। जैसे कि यहां पे मैं एक एग्जांपल लेके आता हूं, समझ लो कि मेरे पास ना यहां पे क्या है, वैक्स, मोम पता है ना, मोम, वैक्स होते हैं, वैक्स। यहाँ पे मेरा एक वैक्स का डब्बा है मेरे पास। मैंने क्या कर लिया, तीन बॉल ले लिए, एक बॉल ले लिया यहाँ पे, एक बॉल यहाँ पे और एक बॉल यहाँ पे। ये तीन मैंने बॉल ले लिया। अब ये तीनों बॉल ना अलग-अलग एलिमेंट से बने हुए हैं। तो सबसे पहला जो एलिमेंट है समझ लो ये है आयरन।
दूसरा एलिमेंट जो मैंने ले लिया वो है दोस्तों कॉपर, और तीसरा जो एलिमेंट मैंने लिया है वो है लेड। ये तीन अलग अलग एलिमेंट है। अब मैं क्या करूंगा कि सबसे पहले ना ये तीनों बॉल को मैंने निकाल के मैं इसको ना बॉइलिंग वाटर में डाल दूंगा, यानी इसको मैं गर्म करूंगा एक टेम्परेचर तक, मतलब हंड्रेड डिग्री तक मैंने इसको क्या किया, बॉइल किया, जिसमें क्या हो जाएगा, ये तीनों के पास, ये तीनों गर्म हो जाएंगे। ये तीनों जब गर्म हो जाएंगे और तीनों को मैंने क्या कर दिया, मोम के ऊपर डाल दिया। तो जैसे ही मैं क्या करूंगा, इसको मैंने ये वैक्स के ऊपर डाला, तो वैक्स जो है क्योंकि वो गर्म था ना, वो बॉल जो था आयरन का, लोखंड का बॉल जो था वो गर्म था, तो वैक्स को पिघला के वो अंदर घुसेगा। तो जैसे ही वो बॉल पहले यहाँ पे था, वैक्स को पिघला के वो अंदर घुसेगा, तो समझ लो वो यहां तक अंदर घुस पाया, ठीक है। समझ लो कि वो वैक्स जो था वो इसको पिघला के समझ लो यहां तक अंदर घुस पाया, समझ लो ये आयरन का बॉल यहां तक अंदर घुस पाया, ठीक है। वही चीज कॉपर जो था, कॉपर जो था, तो कॉपर जब गर्म करने के बाद उसको मैंने वैक्स के ऊपर छोड़ा, तो वो जो है समझ लो कि वो वैक्स को पिघला के यहां तक ही घुस पाया, समझ लो यहां तक ही घुस पाया। अब तीसरा जो है आपका लीड, वो उसको अगर मैंने छोड़ा, ठीक है, तो वो वैक्स को पिघला के समझ लो यहां तक ही घुस पाया। तो इससे क्या पता चल रहा है आपको, ये देख के क्या पता चल रहा है कि ये आयरन का है, ये कॉपर का है, ये लीड का है। इससे आपको एक चीज क्या पता चला कि हर टाइप का जो एलिमेंट्स होता है उसके पास हीट एब्जॉर्ब करने की जो कैपेबिलिटी होती है, जो कैपेसिटी होती है, वो अलग-अलग होती है। यानी ये तीनों को, आयरन को, कॉपर को और लीड को, तीनों बॉल को मैंने इक्वल अमाउंट ऑफ टेम्परेचर में हीट किया है, इक्वल अमाउंट ऑफ टेम्परेचर में गर्म किया है उसको, लेकिन फिर भी गर्म करने के बावजूद तीनों ने अपने अपने तरीके से अपने आप को गर्म किया है। यानी कि तीनों के अंदर जो हीट एब्जॉर्ब हुई है ना, वो अलग-अलग हुई है। आयरन में हीट ज्यादा एब्जॉर्ब हुआ है तभी तो वो और ज्यादा पिघला के नीचे आया, और ज्यादा गर्म होता तो शायद इसको फाड़ के नीचे निकल जाता, लेकिन वो इतना गर्म था कि वो यहां तक आया पिघला के। लेकिन उतने ही टेम्परेचर में जो कॉपर का बॉल था वो यहां तक ही आ पाया, और उतने ही टेम्परेचर में जो लीड था वो यहां तक ही आ पाया। इससे यह पता चला कि आयरन जो मटेरियल है इसके पास हीट एब्जॉर्बिंग कैपेबिलिटी ज्यादा है as compare to copper and lead. वही कॉपर का कैपेबिलिटी लीड से ज्यादा है, लीड का बहुत कम है। इससे ये एक चीज प्रूफ होता है। ये एक्सपेरिमेंट भी आपको एग्जाम में पूछेगा, अगर पूछता है तो आप इसको लिख सकते हो, कोई परेशानी नहीं होगी। तो मतलब इतना मैं बोल सकता हूं कि जो स्पेसिफिक हीट जो कैपेसिटी है, ये क्या हम लोग बोल सकते हैं कि the amount of heat energy required to raise a temperature, क्या बोल रहा हूं मैं, the amount of, the amount of heat energy required to raise the temperature, देखो ध्यान से, टू रेज द टेम्परेचर, ठीक है, to raise the temperature of a unit mass of a object, of a unit mass of an object, of a unit mass of an object by one degree Celsius, यानी वन डिग्री सेल्सियस से भी अगर ये बढ़ रहा है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, उसको हम लोग बोलेंगे specific heat capacity is called as is called as specific heat capacity. ठीक है, बहुत रफ लैंग्वेज में मैंने लिखा है, मतलब बहुत फास्ट लिखा है, इसके लिए आप हैंडराइटिंग में मत जाओ क्योंकि हम रिवाइज करवा रहे हैं, तो मेन इंपॉर्टेंट चीज है आपको रिवाइज करवाना, प्रेजेंटेशन इंपॉर्टेंट यहाँ पे नहीं है। तो इसको समझना पड़ेगा वापस से। क्या बोल रहा हूं मैं स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी में कि हर एक एलिमेंट का स्पेसिफिक हीट एनर्जी रिक्वायरमेंट अलग अलग होता है, और वही चीज हम डेफिनेशन में अगर बोलें तो जो amount of heat energy required होती है ताकि हम जो है टेम्परेचर को कोई भी यूनिट मास का एक डिग्री टेम्परेचर भी अगर इंक्रीज कर पाए वो ऑब्जेक्ट का, तो उसी को हम लोग क्या कहेंगे, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी बोलेंगे। क्या बोलेंगे दोस्तों, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी बोलेंगे। इसको आप बहुत अच्छी तरीके से समझ के ले लो। क्लियर है, समझ में आ रहा है दोस्तों? यही बस आपको ध्यान में रखना है और इसी टाइप के टॉपिक्स बहुत ज्यादा आपको पूछे जाएंगे। कभी कभी एग्जाम में क्वेश्चंस इस प्रकार भी पूछते हैं आपको कि हाँ बताओ कि आयरन हो गया, कॉपर हो गया, लीड हो गया, ये तीनों में से सबसे ज्यादा कौन हीट एब्जॉर्ब करेगा? तो आप क्या बोलोगे, आयरन एब्जॉर्ब करोगे। क्यों करेगा? क्योंकि iron has the more heat capacity than copper and then the lead. तो ऐसे कई सारे टॉपिक्स आपको याद करने पड़ेंगे। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं बात करूं कि अगर आपको किसी भी चीज का, किसी भी ऑब्जेक्ट का अगर मुझे आपको हीट एनर्जी निकालना है, यानी कितना अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी लग रहा है उसके ऊपर, अगर आपको उसका हीट एनर्जी निकालना है तो उसका एक फॉर्मूला होता है, specific heat of an object, specific specific heat of an object, इसको निकालने का एक फॉर्मूला होता है जो कि होता है दोस्तों M multiply by C multiply by delta T। और ये मैंने आपको न्यूमेरिकल्स में भी कराया था, आपको याद होगा एक न्यूमेरिकल मैंने कराया था, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, कर लेना। एक ही न्यूमेरिकल है पूरे चैप्टर में जो आ सकता है, जो मैंने ऑलरेडी कराया हुआ है हमारे न्यूमेरिकल के वीडियो में। तो M C delta T is the specific heat capacity of the object. और इसमें अगर मैं बात करूं कि यहाँ पे M is nothing but the mass, C is nothing but the specific capacity, specific heat capacity of that particular thing, ठीक है, जो भी उसका वैल्यू रहेगा, ठीक है। और यहाँ पे जो आपका डेल्टा टी दिया है that is nothing but the T one minus T two, जो कि आपका चेंज इन टेम्परेचर जिसको हम लोग बोलते हैं वो रहता है, अदरवाइज और कुछ नहीं, ठीक है। समझ में आ गया? तो ये था हमारा स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। उम्मीद करता हूं ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब चलते हैं हमारे आखिरी टॉपिक की तरफ, आखिरी चैप्टर, सॉरी आखिरी topic of this particular chapter, ठीक है, क्या है देख लेते हैं फटाफट से, और उसके बाद हमारा ये आज का One Shot Video भी जो है वो खत्म हो जाएगा, ठीक है। रफ कर दूं, समझ में आ गया? चलो आखिरी टॉपिक पे जाते हैं। चलो नेक्स्ट एक टॉपिक है हीट एक्सचेंजर। इसका कभी कभार डायग्राम या फिर आपको ना शॉर्ट नोट पूछ सकता है, मैं बता देता हूं पहले इसको, उसके बाद हम आखिरी टॉपिक पे जाएंगे। Heat exchanger, heat exchanger is nothing but, जैसा आप एक चीज समझते हो कि दुनिया में जो ऑब्जेक्ट होता है ना, heat energy is also type of energy and we know the definition of energy. Energy can neither be created nor be destroyed but it can be converted into one form to another form, ये आपको पता है। तो बेसिकली क्या होता है ना कि हीट क्या है, एक एनर्जी का फॉर्म है और एनर्जी कभी भी लॉस नहीं होती है, ना कि, ना कि क्रिएट होती है। तो समझ लो आपका एक चाय है गरम गरम, ठीक है ना, यहाँ पे आपका एक चाय है, चाय का कप है। अब चाय के कप में आपने चाय डाला हुआ है, गरम गरम चाय निकल रहा है, लेकिन कुछ टाइम के बाद ये जो चाय है वो ठंडा हो जाता है, इसमें से वेपर निकलना खत्म हो जाते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो चाय था, चाय का जो टेम्परेचर था वो टेम्परेचर क्या हो गया, लॉस्ट हो गया।
टेम्परेचर लॉस्ट हो गया। और गेन किसने किया? चाय ने अपना टेम्परेचर लॉस्ट किया, लेकिन किसी ने तो गेन किया ना, तो गेन किसने किया है? वहां के आसपास के हवा ने। यानी कि इन शॉर्ट क्या होता है कि दुनिया में जो भी ऑब्जेक्ट्स होते हैं या फिर जो भी चीजें हैं, कोई एक heat को लॉस्ट करता है तो दूसरा वही heat को गेन करता है और तब जाके ये चीज बैलेंस हो पाती है। समझ में आ रहा है? और इसी को हम लोग heat एक्सचेंजर बोलते हैं, यानी one is the gaining, one is the losing. तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि अगर मुझे कैलकुलेट करना है heat lost by any object, heat lost by any object, कि कोई भी ऑब्जेक्ट ने कितना heat को लॉस किया है उसको अगर मुझे कैलकुलेट करना है तो मैं क्या बोलूंगा, heat lost by any object is nothing but heat gained by any object. समझ में आ रहा है कितना सिंपल है? Heat lost by any object is equal to heat gain by any object. जितना अमाउंट ऑफ ये heat लॉस करेगा उतना अमाउंट ऑफ वो heat को क्या करेगा, गेन करेगा। यही तो फंडा है। और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, it is called as the principle of, principle of heat exchange. क्या बोलते हैं इसी को? प्रिंसिपल ऑफ heat एक्सचेंज कहा जाता है। समझ में आ गया दोस्तों? क्लियर है? बहुत सिंपल है। चलो अब जाते हैं, ये तो मैंने करा दिया, चांसेस कम होते हैं लेकिन फिर भी अगर आ गया तो आप इसको लिख सकते हो एग्जाम में, ठीक है। डेफिनेशंस वगैरह के लिए पूछते हैं या फिर वन शॉट, वन शॉट बोल रहा हूँ, शॉर्ट नोट, देखो पढ़ाते वन शॉट पढ़ाते पढ़ाते मुंह से वन शॉट ही निकल रहा है, तो ये शॉर्ट नोट वगैरह में पूछे जा सकते हैं, ठीक है ना, ये आप कर लेना, ठीक है। मिटा रहा हूँ इसको, आप चलते हैं जो हमारा आखिरी टॉपिक था उसमें करा देते हैं, फिर आपका ये पूरा चैप्टर जो है कंप्लीट हो जाएगा। चलो finally, finally we are in the आखिरी टॉपिक जिसका नाम है दोस्तों, टॉपिक का नाम है मेजरमेंट ऑफ स्पेसिफिक heat. इसका एक फॉर्मूला खाली बता रहा हूं, वही याद रख लेना बस, मेजरमेंट ऑफ स्पेसिफिक heat. देखो ध्यान से, मेजरमेंट ऑफ स्पेसिफिक heat की अगर मैं बात करूं तो ये जो है ना पानी और कैलोरीमीटर का यूज करके किया जाता है, ठीक है, वाटर एंड कैलोरीमीटर इसका यूज करके। तो इसका एक फॉर्मूला है, बस वही याद करना, आप लोग को एग्जाम में अगर आता है तो वो फॉर्मूला के बेस पे आप एक्सप्लेनेशन दे सकते हो। तो सबसे पहले यहाँ पे अगर मैं बात करूँ कि इसका जो मेन चीज़ आपको पढ़ना है कि कोई भी ऑब्जेक्ट का, हॉट ऑब्जेक्ट का खासकर मुझे heat निकालना है, जैसे कि heat lost by hot object, क्या मैं बोलूंगा heat लॉस्ट बाय, क्योंकि आपको एक चीज़ पता है गर्म जो सामान होता है वो और गर्म नहीं हो सकता, मतलब होता है लेकिन वो जल्दी क्या होता है नॉर्मली लॉस्ट होता है, तो heat लॉस्ट होता है ना, ठीक है, हॉट ऑब्जेक्ट द्वारा, heat lost by hot object. और ये डेफिनेशंस पूछे जाते हैं कभी-कभी, या फिर फॉर्मूला बेस पे भी पूछे जाते हैं, न्यूमेरिकल्स में पूछे जाते हैं, तो आप इसको यूज कर सकते हो। That is a heat loss by hot object is equal to, इसको कैसे कैलकुलेट करोगे, heat gained, heat gained by calorimeter, ठीक है ना, जो भी heat गेन करेगा calorimeter, heat gain by calorimeter, इसको प्लस कर दो किससे, heat loss by hot object is equal to heat gain by calorimeter plus heat gained by water, heat gained by water. ये चीज आपको ध्यान में रखना है, बस आपका ये चीज खत्म हो जाएगा, ठीक है। क्या बोल रहा हूं कि कभी भी आपको अगर कोई पूछे कि आप अगर कोई भी हॉट ऑब्जेक्ट है उसका हीट लॉस हुआ है कितना कैलकुलेट करना है, क्योंकि एक चीज तो हमने इसके पहले हीट एक्सचेंजर में सीखा, heat loss by hot object is equal to heat gain, same ही होता है, लेकिन उसको कैलकुलेट कैसे करोगे, तो कैलकुलेट करने का तरीका है कैलोरीमीटर का आपको यूज करना पड़ेगा। तो कैलोरीमीटर के वजह से जितना भी हीट गेन हुआ है और कैलोरी और वाटर की वजह से जितना भी हीट गेन हुआ ये दोनों को प्लस कर दोगे तो आपका क्या मिल जाएगा, यहाँ पे टोटल मिल जाएगा। और इसको शॉर्टकट तरीके से लिखा जाता है Q is equal to Q one plus Q two. क्या लिखा जाता है, is equal to sorry calorimeter को हम लोग Q2 बोलते हैं और इसको Q1 बोलते हैं, Q two plus Q two plus Q one, ठीक है। ये चीज आपको ध्यान में रखना है। This is the end formula जो आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसके बेस पे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, तो अच्छे से प्रिपेयर कर लेना, ठीक है। तो बस यही था दोस्तों हमारा आज का one shot regular video revision video, जिसमें हमने आपको पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन दे दिया है हीट चैप्टर का, पूरा ओवरव्यू दे दिया है। अब आपको बस इसको आधा घंटा ले लो, एक घंटा ले लो, बस अच्छे से इसको चैप्टर को देख लेना, पढ़ लेना, जो भी इंपॉर्टेंट टर्म्स है उसको रिवाइज कर लेना, याद कर लेना, बाय हार्ट कर लेना, जो भी करना है कर लेना, और ये पूरा चैप्टर आपका चुटकी बजाते ही कंप्लीट हो जाएगा। और एग्जाम में कोई भी क्वेश्चंस इसके ऊपर पूछ लेंगे तो आप इजीली उसको लिख के आओगे, सॉल्व करके आओगे, ठीक है। बस हो गया। तो दोस्तों फिर इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त करता हूं, और ऐसे ही कई सारे वीडियोस हम आपके लिए लेकर आए हैं। जैसे कि आप जानते हो, मैं फिर से बताना चाहूंगा कि आप हमारा One Shot Video अगर आपने देखा होगा तो One Shot Video हमने मैथ्स कंप्लीट कर दिया है, दोनों पार्ट, साइंस हमारा चल रहा है। उसके अलावा हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट पीडीएफ के आईएमपी क्वेश्चंस जो है वो हमने दे दिए हैं। आईएमपी जो क्वेश्चंस है वो हमने ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए हैं आपको। हमने आपके लिए जो है दोस्तों मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन वो भी प्रोवाइड कर दिया है। उसके अलावा हमने पेपर फॉर्मेट जो है दोस्तों वो आपके लिए प्रोवाइड कर दिया है हर सब्जेक्ट का। उसके अलावा दोस्तों आप लोगों का पूरा का पूरा एसएसटी का सिलेबस कंप्लीट कर दिया है, जो किसी ने नहीं करवाया दोस्तों वो मैंने करवाया है। एसएसटी का लेक्चर्स कोई नहीं लेता दोस्तों, मैं अकेला लेता हूँ दोस्तों। तो आप लोग के लिए हमने वो भी मेहनत किया है। साइंस और मैथ्स तो ऑलरेडी पूरा कंप्लीट है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी दे दिया है। तो हर चीज मतलब इसके अलावा हर चीज मैंने दिया है हमारे एंड गेम सीरीज के अंदर। मतलब ये सब चीज तो दे ही रहा हूँ, और भी कई सारी चीजें अभी मुझे ध्यान में नहीं आ रहा मैंने क्या क्या दे दिया है। मतलब इतने सारी चीजें। और इंग्लिश ग्रामर का रिविजन सीरीज भी स्टार्ट कर दिया जो हर रात को आपको मिलता होगा आठ बजे के आसपास, ठीक है। तो वो आप देखते रहना, अच्छे से प्यार देते रहना। तो इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त करता हूँ। Thank you so much guys for watching this video, और उम्मीद करता हूँ कि आपको ये बहुत मजा आ रहा होगा करने में, हमारे साथ जुड़े रहने में। तो बस आप लोग से एक ही रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आप लोग बस हमारे साथ जुड़े रहो, प्यार दिखाते रहो, सपोर्ट बनाए रखो, और आप लोग के लिए कई सारे इंपॉर्टेंट चीजें जो है रेगुलर बेसिस पे आती रहेगी, आगे भी आती रहेगी, चाहे आप बोर्ड एग्जाम में आगे होंगे तभी भी आती रहेंगी, आप इलेवंथ में जाओगे तभी भी आती रहेगी। बस पढ़ाई करते रहना दोस्तों। आपके राहुल सर आपके साथ खड़े हैं, पहले भी खड़े थे जब आप एट्थ में थे, ठीक है ना, मैं ही था अकेला लॉकडाउन में पढ़ाने वाला स्टार्टिंग से, तो आज भी खड़ा रहूंगा आपके लिए, बस आप लोग प्यार दिखाते रहना, ठीक है। तो वीडियो समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट करना, वीडियो पसंद आए दोस्तों तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, शेयर जरूर से करना अपने दोस्तों को। शायद ये वन शॉट छोटा सा वन शॉट है दोस्तों, मैं तीन तीन चार चार घंटा नहीं पढ़ा रहा हूँ, छोटा सा वन शॉट है, सिर्फ इतना देख लोगे तो भी आपको एक चैप्टर क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो इतना शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। और फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हो, अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना, तो फटाफट से सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना दोस्तों, ठीक है। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.